MP से है Анीटा जी स्वागत है आपका नमस्कक Also अब है कि अघृत करनी है जी बात अरेनी छुदरी मैं हजिर हूँ बताई यह यह क्या सेवा मेरे न बालबे में इम है कैमे जी क्या दिखतने उस है और पतानी डाक्ट्र ताव था बोल रही ड्यों रहा है और एक नास है ना वो बलुन की तरह फूली है नाक आपकी नस अचा नस फूली हुए है अचा कुछ लिया आप ने मेरा नुस्का मैंने जो बताया जी आपने कोई नुस्का लिया है मेरा अभी तक नहीं हाँ अभी इंदोर की दबाई चल रही है इंदर की चल लगे हे हैं पर मुझे बहुत ठकान बोट जली हो जाती है मैं खडी देती हूं तो मेरे पेर में सूजन आ जाती है और नव बहुत ठक जाती हूं अचा आयू और बता दीजे और मेरी पेर घुटने में भी बहुत दर्द रियता है आप आयू बताइए मुझे आयू मेरी पचास ठीक है देखिए वही सवाल आ गया आप कह रहे थे मेरी पैल जाता है और देखिए थोड़ा सयम रखें और जो मैं नुस्का बता रहा हूं उसे उस तरह ही ले जैसे मैंने बताया है धनिया और अलसी पीस के रखें दो दो सु गिराम अलसी को हलका सा भून कर उसका पौडर बनाए धनिया का पौडर बनाए इन सब इन दोनों को मिला दे आपस में और एक आता है गौन स्याह इकाला गौन असली चाहिए हर सूरत में हर कीमत पर असली चाहिए ये आधा गराम लेजे और एक आता है नमक जैतून ये भी असली चाहिए ये एक चुटकी है एक चुटकी नमक जैतून एक आदा गिराम बॉनसिया और ये जो पौडर मैंने आपसे बनवाया अलसी और धनिये का ये एक चमश है इसमें मिलाकर आप रोज आना नाच्टे के बाद और रातों खाने के बाद खाना शुरू करें है ओर कमस कम साथ दिन दस दिन सबर करें एतने दिन में थोड़ा है फायदा शुरू करेगा और 7-8 महीने क्षाने को तयार रहें असली दवाइएं अगर आपको मिल गई तो आपको फायदा होना मुम्किन है जी अम्बाला से हैं कमल स्वागत है आपका नमस्कार कमल जी आपका सवाल क्या है एस पर दर्द रहता है थांगों में दर्द रहता है आपकी उम्र कितनी है कि कि अठावंत सार दोनु टांगों में दर्दे रहता है यह उम्र और यह दर्द कोई ताज्यूब की बात नहीं है चाले साल के बाद कभी भी यह दर्द किसी को भी हो सकता है अब जब हमसे लोग जुड़ते हैं तो वो काफी वक्त हो चुका होता है साल दो साल पांच साल दस साल हो चुकर होते हैं इस दर्द को इस दो हिदायतें और एक दवा हिदायत यह है कि वेस्टन टॉयलेट यह कुर्सी वाला शोचाले यूज़ करना है और मेहनत नहीं करनी वज़न नहीं उठाना है यह दो बातों का ख्याल लगए और गौन सियाह नाम का एक काला गौन दाता है असली आपको फासिल करना है यह जायके में करवा होता है और इसे काला गौन भी कहते हैं और हम लोग गौन सियाह कहते है यह गौन है जो रौ मेटेरियल है गौन की शकल में नकली बहुत मिलता है असली लेना आपकी जिम्मेदारी यह अगर 100 ग्राम भी मिल गया आपको तो 15-16 रुपए रोस का इलाज है एक ग्राम खाना है एक दिन में वो भी दो किस्तों में अदा ग्राम नाश्ते के बाद अदा ग्राम रात्तों खाने के बाद पानी से या बगहर चर्बी के दूस से यह लेना शुरू कर दें 5-7 दिन सबर करें इससे फाइदा थोड़ा थोड़ा सा 5-7 दिन में होने लगता है और एक महीना होते होते 20-30 परसेंट या इससे ज्यादा यह से चम्फाइदा ऐसे होटा है यृणानी में जरा सा रोग रोजाना निकलता है एक साथ ये फाइदा निकलता और ये 100 ग्राम भी अगर असली मिल गया तो फाइदा होना मुम्किन है जी जैपूर से है मोनी स्वागत है आपका जी मैं नमस्ते आंकल जिसे भी मेरा नमस्ते बोल रही जी नमस्कार जैहीन आदाब जी मैं सुन रहा हूं बच्चा मुझे प्रॉब्रम है मेरे हाथ कार में जलन होते हैं मुझे खेल होता है और खाना खाते हैं थोड़ा ज्यादा खाल लेते हैं तो ऐसल अच्छा उल्टी होने वाले थोड़ा इस्सा खाना नहीं खा पाते हैं आपकी एज कितनी है जी ज्यादा भी बड़ा तेजी से होता है और वो यह है कि मैथी सौ ग्राम खरी दे और धनिया दो सौ ग्राम और इन दोनों का बहुत बारीक पाउडर बना लें अब आपको खाना कैसे है एक आता है नमक जैतून यह भी सो ग्राम लेने अलग रख यह नमक ऐसा नमक है जो नम कीन नहीं रहे होता देखने में नमक ही लगता है। यह सो ग्राम खरीद लें अब आदा चमच यह जब पॉडर मैंने बन वाया मैथी और धनिया का डे मेथी और दो सौ ग्राम धनिया इसका पॉडर आदा चमच ले और एक चुटकी में जितना नमक देतू नाता इसे मिलाएं और सुबह नाश्ते से आदा एक घंटा पहले खालिया करें और ऐसी तरह शाम को खाने से पहले आदा एक घंटे पहले खालिया करें अगर यह निस्वा आप लेते हैं तो बहुत जल्द आपको फैदा होना मुंकिन है जी अगले कॉलर है राज कोट से स्वागत है आपका हालो हालो हान में नाम बेन बोल रहे हुए जड़या क्या नाम है आपका मेरा नाम रमा बेन है जी रमा बेन आपका स्वागत है और आप अपना सवाल कर लिजी सासुमा की उमर कितनी है कितनी अच्छी बहू है कि सासुमा के लिए अपने लिए कोई सवाद ने किया वाला कि दुनिया में कोई ऐसा आदमी नहीं इसको कोई रोग नहीं हो बहुत अच्छा लगता है ऐसे लोगों से बात करते वह जो अपना नहीं अपने घर वालों का फाइदा चाहते हैं यह बहुत आसान इलाज है आपकी सासुमा का और यह एक दिनगे कोई से यह जो धनिया होता ना धनिया पीछ ले खुम्बारिक और तिन-चार सो गिरा म पीछ ले और गौन सियाह लेने, सो ग्राम खरीद ले बस, असली लेना है, याद रखें, कि ये नकली बहुत मिलता है, हर जगा मिलता है, हम जब ये बांगते हैं, दुकानदार से जाकर, तो वो हमें क्या दे देता है? एक चमकतावा गौन, शीशे की तरह चमकतावा, वो ऐल्वा ह होता है कोई भी चमकता वा गौन ना ले यह जो गौन में बता रहा हूं गौन सिया यानि काला गौन यह चमकता नहीं है और जायके में कड़वा होता है असली लेना आपकी जिम्मेदारी और आदा चमच धनिया और आदा गिराम आदा गिराम समझे ले काला गौन काला गौन material आता है इसको powder बनाना पड़ेगा अलग से अलग से बना के रखें आदा गिराम काला गौन और एक आदा या एक चमच धनिया में मिलाकर आप रोज़ाना दो बार नाश्टे के पश्चात और खाने के बाद आप दो बार दीजे पानी से या बगए चरबी के दूर से अगर अ आदा गिराम आपको खाना है अगर असली किसी को मिल गया तो बेशतर उनको फाइदा होना मुम्किन है हरियाना से है रेखा स्वागत है आपका हलो रेखा जी आपको मेरी आवाज मिल पा रही है चलिए आपकी कॉल जो है वो डिसकनेक्ट हो गई है तो आपसे कहूंगी कि दुबारा से कॉल ट्राइ कर लिजेगा अब यह समय काफी है अगर आपकी कॉल नहीं लग पाती है और आप जल से जल बहतर होना चाहती है तो आप उसके लिए हमारे हल्प लाइन नंबर पे बात करेंगी तो आपको नुसके बहुत बहतरीन वहाँ पे बताया जाएंगे द जो हकीम सहाब से पहले पूछे जाते हैं उनसे सलह मश्वरा किया जाता है डिसकशन होता है प्रॉपर उसके बाद आपको नुसके बताया जाते हैं अगर आपकी कॉल लग जाती है तो वह बहुत अच्छी बात है अगर आपकी बहुत देर में जाकी कॉल लगती है तो जिस नुस्के का आप सेवन कर रहेते, कितना आपको लाभ मिला है या फिर मन में कोई प्रश्ण आप लोगों के होता है, तो आप लाइप कारिक्रम के माध्यम से अपना रोग संबंध ही कोई भी सवाल कर सकते हैं, जार खंड से हैं, संतलाल जी, स्वागत है आपका, सर बताइए, सवाल कर लिजे, सवाल है, मिदम मनें आपका नज सुग्या है, कलम मुत्या के करण, दिखाए नहीं दे रहा है, मनें सुगर के करण, अप्रसन भी नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, यहीं अमरावी है, जो दिखिए, वाकई जब तक सुगर कंट्रोल नहीं होगी, जब तक आपका ऑपरेशन ही सही है, अगर वो दवा भी खाते रहे हैं, शुगर की जो आप खाते हैं, और एक आता है, जामुन का गौन, बहुत मुश्किल से मिलता है, बहुत कम मिलता है, जामुन का गौन खरीद लीजे, और आदा आदा गिराम, दो बार कम असकम, खाने से आदा गहंटा पहले खाई है, और डॉक्टर की दवा भी खाते रहें, आप चार छे दिन खाएंगे ना, तो आपकी शुगर अपने लेबिल पर आ जानी चाहिए, लगी डॉक्टर की दवा भी खाएं, और फिर आप टेस्ट करा कर अपनी आख का ऑपरेशन भी करा सकते हैं, तो कोई भी बात लिखने से चूग गए हैं, तो उसके लिए आप हेल्प लाइन नंबर पर कभी भी कॉल कर सकते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कॉलर है, स्वागत है आपका, हान जी आपका नाम क्या है, कहां से बात कर रहे हैं, गौरो नाम है, जी गौरो नाम है जाता है, पहले अपने आप सही हो जाती थी, लेकिन अब इंजेक्शन लगता है, डिल्जयम कोई है, डिल्जयम का गई, तब वो कंट्रोल में होता है, ठीक है, यह भी एक बीमारी है, कि बीपी कम हो जाता है, और पल्स बढ़ जाती है, अब इसके लिए आपको, देखिए समझ लिजे निसका क्या है, यह एक आता है, हलीम, हलीम बूटी कहते हैं उसे, और यह जैसे तिल होते हैं, ऐसे तिल की तरह बीज होते हैं, लेकिन वो लाल होते हैं, सुर्क होते हैं, लाल, यह हली बूटी, जो इंडिया में यूस होती है, वो होती है, जब हम वो फलूदा खाते हैं तो उसमें लाल-लाल से बीज नजर आते हैं आपको तो वही बूटी है यह हली मूटी याद रखें दो तीन सो ग्राम खरीद लें सच्टी आती है और एक चमच हली मूटी आप एक गिलास दूद में जिसमें चर्बी नहो ज्यादा चर्बी नहो या पानी में डाल द दीजे और एक आता है नमक जैतुन वो एक चुटकी में जितना आया वो इसमें डाल दीजे और एक काफी आती काफी काफी जो हम पीते हैं वही काफी एक चुटकी में जितनी काफी आया वो भी इसमें डाल दीजे नमक जैतुन नमकीन नहीं होता और काफी तो आप जानते ह हलीम के बारे मैंने आपको वता एक चमच और एक एक चुटकी काफी और नमक जैतुन असली लें नकली भी बहुत मिलता है इसमें मीठा भी मिला सकते हैं अगर शुगर नहीं है आपकी मम्मी को तो मीठा भी मिला सकते हैं और एक घंटे इसे ऐसी रहन दीजे एक घंटे बाद एक बार या दो बार और खाने से पहले भी दे सकते हैं बाद में भी दे सकते हैं आपकी मम्मी को फाइदा मुम्किन है गोरकपुर से हैं प्रियंका स्वागत है आपका हलो हान जी बताईए मैं क्या सवाल है आपका मैं नमस्कार मैं अपने बारे में पूछना चाहती हूँ पूछे आपका ये मैं देखती हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है जी शुक्रिया जी मैं मेरे ये बाजुम बहुत दर्द रहता है मैंने इलाज नहीं कराया एक तरह गुरा कराय कोई फायरा नहीं हो रहा तावा भी ले रही हूं दो चार दिन से ये कंधे में दर्द कपसे है ये एक महिने हो गए मैं आपके उम्रे कितनी है ठीक है ठीक है आप देखिए अभी तो बहुत अभी शुरू हुआ है दर्द लेकिन ये दर्द पीछा नहीं शोड़ता है किसी सूरत दर्द की दवाएं भी आदमी कितनी खाएगा जद की दवाइं खाना चाहें तो खाते रहें लेकिन एक मरज की दवा खाएं मरज की दवा एक रौ मेटेरियल मैं अक्सर बताता हूं जिसमें बेचतर लोगों को फाइदा होता है उसको कहते हैं गौन सियाह काला गौन कहते हैं और असली लेना जरूरी है लोग बड़ी बेवानी पर उतराएं नकली बेचने लगें एक गौन सियाह असली लेना आपकी जिम्मेदारी है और बस आधा ग्राम सुबा आधा ग्राम शाम खाने के बाद खा लिया करिए अगर ये असली मिल गया तो आपको रोग मुक्त होना मुम्किन है